मोहित कुमार जी, गुरुजी कहते हैं ईश्वर हम में ही व्याप्त है, तो फिर जब हम गलत काम करते हैं तो क्यों नहीं रोकते? और जब हम सब कुछ उसी की मर्जी से होता है और हम सब उसके साधन मात्र हैं तो फिर हम सबको पाप पुण्य की सजा क्यों मिलती है? देखिए, ईश्वर हम सब में व्याप्त है, तो फिर जब गलत करते हैं तो भगवान रोकते क्यों नहीं? देखिए, भगवान हम सबके भीतर व्याप्त हैं, पर वो क्यों रोकेंगे? आपके पास तो भगवान ने बुद्धि दी है ना, आप अपनी बुद्धि से क्यों नहीं रोके? भगवान क्यों रोकें आपको? और भगवान क्या है हमारे भीतर, किस रूप में है, वो भी समझिएगा। जैसे आपके घर में लाइट है, आपने बोर्ड में जाकर के हीटर का प्लग लगाया तो कमरा गर्म हो जाएगा, एसी का प्लग लगाया तो कमरा ठंडा हो जाएगा। अब हीटर का प्लग लगा दिया है तो कमरा गर्म होगा, और उस हीटर में कोई हाथ रख दे तो उसको करंट भी लगेगा, और कोई आपने उसके ऊपर कपड़े डाल दिए तो आग भी लग जाएगी। अब आग लग जाएगी तो क्या बिजली रोकेगी? ए भाई हीटर आग क्यों लगा रहा है? भाई बिजली का काम प्रकाश देना है, बिजली का काम लाइट देना है। अब उस लाइट में हीटर का प्लग लगाओ या एसी का, वो तुम्हारी मर्जी है। लाइट नहीं रोकेगी कि तुम इस हीटर का क्यों लगा रहे हो, एसी का क्यों। उसी प्रकार परमात्मा तो हमारे भीतर एक लाइट के रूप में विद्यमान है ना, शक्ति के रूप में, एनर्जी के रूप में। अब उस शक्ति का आप दुरुपयोग करें या सदुपयोग, वो तो आपको बुद्धि दे रखी है ईश्वर ने। अब आप निर्णय लीजिए कि आपको क्या करना है। तो ईश्वर क्यों रोकेंगे आपको कि आप गलत कर रहे हैं या सही कर रहे हैं? और अंतरात्मा से आवाज आती भी है। कई बार जब आप गलत निर्णय लेते हैं, गलत करते हैं, तो एक बार भीतर से आवाज आती है कि ये गलत है, पर उस आवाज को कोई मानता नहीं है। आत्मा की आवाज वो परमात्मा की ही होती है। तो ईश्वर आपके पाप में से किसी भी पाप का भागीदार ईश्वर नहीं है, क्योंकि आपके पास ज्ञान था, आपके पास ज्ञान है, ये सही है ये गलत है। आपसे कोई कहेगा कि कुएं में कूद जाओ तो थोड़ी कूद जाएंगे आप, क्योंकि आपको पता है कि ये सही है ये गलत है। तो फिर गलत काम करने के पहले आप क्यों नहीं रुके? आपको पता था ना कि ये गलत है, करते गए तो उसमें भगवान थोड़ी दोषी हैं। भगवान की मर्जी के बिना पत्ता नहीं हिलता, ये तो सत्य है मोहित जी। परंतु आपकी गाड़ी को ड्राइवर लेके जाए और कहीं गाड़ी गड्ढे में गिरा दे, गाड़ी का एक्सीडेंट कर दे, तो गाड़ी तो आपकी थी, आपकी मर्जी से चलती थी, जहां आप बोलेंगे वहां गाड़ी का ड्राइवर लेकर जाएगा, पर गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, ये तो आपकी मर्जी नहीं थी, ये तो ड्राइवर की लापरवाही से हुआ है। उसी प्रकार संसार तो परमात्मा की मर्जी से चलता है, परंतु जब आप जैसे ड्राइवर की गलती से एक्सीडेंट हुआ, उसी प्रकार आपके गलत डिसीजन से आपके साथ गलत हुआ। क्यों गलत डिसीजन? तुम्हारे पास डिसीजन लेने की क्षमता ईश्वर ने दी है ना, क्यों गलत डिसीजन लो, क्यों गलत निर्णय लो? आपके जीवन का एक गलत डिसीजन आपको गलत कर देता है और आपके जीवन का एक सही डिसीजन आपको सही बना देता है। इसलिए गलत डिसीजन नहीं लेना चाहिए। और डिसीजन लेने की क्षमता ईश्वर ने हम सबके भीतर दे रखी है। कोई कर पाता है निर्णय, कोई नहीं कर पाता। जो कर पाते हैं वो सफल हैं, नहीं कर पाते असफल हैं। हाँ, तो ईश्वर ही जीव मात्र को, हमें और आपको ही पाप पुण्य लगेगा, क्योंकि हम ही करता है ना। क्या देखना है क्या नहीं देखना ये किसकी मर्जी है? बोलो। आप अपने मोबाइल में फेसबुक चला रहे हैं या व्हाट्सएप चला रहे हैं या यूट्यूब चला रहे हैं, ये किसकी मर्जी है? आपकी मर्जी है। आप फेसबुक चलाएं, व्हाट्सएप चलाएं, यूट्यूब चलाएं और भी कुछ चलाएं, आप अपनी मर्जी से चलाते हैं ना। तो आपने अपनी मर्जी से क्यों गलत किया? आप गलत तुम्हारी मर्जी से हुआ है तो पाप भी तुमको लगेगा, भोगना भी तुम्हें पड़ेगा। भगवान की मर्जी से थोड़ी हुआ है। भगवान ने तुम्हें बुद्धि देकर वो स्वतंत्र अलग हो गए। यदि तुम मूर्ख होते, बुद्धिहीन होते, तो फिर कहा जा सकता है कि भगवान ही दोषी है, पर तुम्हें तो बुद्धि दी है ना, सही गलत में भेद दिया है ना, इसलिए स्वतंत्र हो आप। पाप और पुण्य करने में भगवान का कोई दोष नहीं है।